नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं TRIDENT लिमिटेड के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं रिजल्ट्स को। आपके सामने रिजल्ट है कंसोलिडेटेड और आंकड़े दिए गए हैं मिलियन में। बात करते हैं रिजल्ट के फॉर्मेट की, तो सबसे लास्ट में जो कॉलम दिया गया है वो जून 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पर जो कॉलम दिया गया है वो मार्च 22 क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो हैं जून 22 क्वार्टर के रिजल्ट। तो बात करते हैं third number point total income की। जून 21 क्वार्टर में कंपनी की इनकम थी चौदह हजार आठ सौ बावन दशमलव पाँच मिलियन की। मार्च 22 क्वार्टर में ये हुई अठारह हजार सात सौ संतावन दशमलव नौ मिलियन की और जून 22 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम हुई सोलह हजार आठ सौ छियालीस दशमलव पाँच मिलियन की। तो टोटल इनकम की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में इनकम 13% बढ़ती हुई नजर आ रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में टोटल इनकम घटती हुई दिखाई दे रही है। अब हम बात कर लेते हैं एक्सपेंसेस की। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। जून 21 क्वार्टर में बारह हजार एक सौ छह दशमलव पाँच मिलियन के एक्सपेंसेस थे। मार्च 22 क्वार्टर में सोलह हजार तीन सौ इक्कीस दशमलव तीन मिलियन के एक्सपेंसेस हुए और जून 22 क्वार्टर में पंद्रह हजार एक सौ छब्बीस दशमलव तीन मिलियन के एक्सपेंसेस हुए हैं। तो टोटल एक्सपेंसेस की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस में 25% की वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंसेस घटते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की। तो बात करते हैं seventh number point net profit before tax की। जून 21 क्वार्टर में 2746 मिलियन के प्रॉफिट बिफोर टैक्स थे। मार्च 22 क्वार्टर में दो हजार चार सौ बयालीस दशमलव छह मिलियन के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए और जून 22 क्वार्टर में एक हजार सात सौ तेईस दशमलव नौ मिलियन के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए हैं। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स घटते हुए नजर आ रहे हैं। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी प्रॉफिट बिफोर टैक्स में कमी होते हुए दिखाई दे रही है। अब देख लेते हैं ninth number point net profit after tax को, यानी कंपनी के नेट प्रॉफिट को। तो जून 21 क्वार्टर में दो हजार अड़सठ दशमलव एक मिलियन के नेट प्रॉफिट थे। मार्च 22 क्वार्टर में एक हजार आठ सौ बारह दशमलव पाँच मिलियन के नेट प्रॉफिट हुए और जून 22 क्वार्टर में एक हजार दो सौ तिरानवे दशमलव पाँच मिलियन के नेट प्रॉफिट हुए हैं। तो नेट प्रॉफिट की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में हमें नेट प्रॉफिट घटते हुए नजर आ रहे हैं। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी नेट प्रॉफिट में कमी होते हुए दिखाई दे रही है। ओवरऑल रिजल्ट्स की बात की जाए तो चाहे वो कंपनी की ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस की बात करें या क्वार्टर ऑन क्वार्टर की, दोनों ही हमें खराब होती हुई दिखाई दे रही हैं। कंपनी के जो प्रॉफिट थे वो quarter on quarter year on year दोनों में ही घटते हुए दिखाई दे रहे हैं। रिजल्ट्स खराब आए हैं। धन्यवाद।